नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में daily current affairs सोमवार से शुक्रवार के इस सेशन में, जिसमें हम आपके साथ में 30 मिनट में 15 सवाल अध्ययन करते हैं और ये सवाल ssc, railway, बैंकिंग और डिफेंस के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। सभी साथियों का इस समय स्वागत है। उन्नाव, अजीत, निशा, पवन, मोहित, दलपत, मिताली, भावना, निष्ठ, नीलम, रोहन, सभी साथियों का Varsha, very good evening. Hopefully आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और पढ़ने के लिए एकदम तैयार होंगे। हमेशा की तरह जरूरी जानकारियों में सबसे पहली जो चीज़ है वो आपके साथ पता होनी चाहिए, और वो क्या है, रेफरल कोड के संबंध में। रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप अनअकैडमी पर टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। ऑल ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शंस, कोई सा भी आप परचेज करें। फिलहाल एक जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है वो ये कि 28 तारीख से, मतलब अभी जो आने वाली जो मंडे है उस दिन से मेरा नया बैच शुरू हो रहा है। फाउंडेशन बैच है, जिसमें मैं शून्य से आप लोगों को इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा, जीरो से इकोनॉमिक्स, है ना। अगर आपको अभी तक इकोनॉमिक्स समझ नहीं आई है तो आप थोड़ा सा उस कोर्स को देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाली है। इसी क्रम में जैसे अभी तक हम लोगों ने आप लोगों को ज्योग्राफी पढ़ाई, पॉलिटी पढ़ाई, अब इकोनॉमिक्स आ रही है और इसके बाद हिस्ट्री आएगी। आप सबका स्वागत रहेगा। पुराने बैचेस जितने भी निकले हैं वो सारे देखे जा सकते हैं। भविष्य में भी ये वापस बैच रिपीटेटिव आएंगे, आप उन्हें देख सकते हैं। ये तमाम जानकारियां आपको ssc कैटेगरी में मिलने वाली हैं और मेरा जो कोर्स है वो ssc कैटेगरी में रेफरल कोड अंकित टेन लगा के लिया जा सकता है। प्राइजेस बढ़ने वाली हैं, तो आप इस वीक में अपना प्लान कर लें जितना जल्दी हो सके। अट्ठावन सौ पचास रुपये में यूजिंग रेफरल कोड आपको कोर्स मिल जाता है। ठीक है, आइए साथियों, मैं एकदम अच्छा हूँ। विकास गुप्ता मुंगेर से, मैं एकदम अच्छा हूँ भाई, है ना। अदिति पूछ रही है सर सैटरडे संडे भी रखिए ये क्लास। अदिति बिल्कुल संभव नहीं है, मतलब डेढ़ दिन मुझे मेरे लिए भी चाहिए होता है। डेढ़ दिन क्या, एक ही दिन होता है, क्योंकि संडे के दिन फिर दोपहर बाद फिर मंडे की क्लासेस की तैयारी करने लग जाते हैं ना, थोड़ा सा दिक्कत होता है। लेकिन आप चिंता मत करिए, मैं पंद्रह सवाल लाता हूँ, यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में आपको वन लाइनर जानकारी मिल जाती है। शुरू करते हैं। लिखा हुआ है, किसने अपने मिशन कार्यक्रम बायोटेक कृषि innovation science application network biotech Kisan के एक भाग के रूप में पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए एक विशेष कॉल सेंटर जारी किया है? कौन है ये, यानी किसने ये सारा कार्यक्रम किया है? आइए हम आपके सामने चर्चा करते हैं कौन से डिपार्टमेंट का ये कार्यक्रम किया हुआ है। तो गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजीज के लिए, फार्मर्स के लिए नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर एक प्रकार से बायोटेक कृषि नवाचार विज्ञान अनुप्रयोग नेटवर्क जारी किया है। नॉर्थ ईस्ट क्षेत्रों के लिए किया गया कार्यक्रम है। साथियों, इसमें होता क्या है, इसमें वैज्ञानिकों का कृषकों के साथ में एक प्रकार से मेलजोल बनाया जाता है, है ना। वैज्ञानिक और कृषक आपस में मर्ज कर दिए जाते हैं, इसको ऐसे समझें, यानी कि इसमें साइंटिस्ट और फार्मर पार्टनरशिप स्कीम इसमें लाई जाती है। साइंटिस्ट और फार्मर्स को एक साथ क्लब कर दिया जाता है। ये संपूर्ण भारत में चलने वाला कार्यक्रम है और इसकी वजह से, और इसको क्या नाम दिया गया है, बायोटेक किसान hub are expected to fulfil the technology required to generate agriculture. मतलब यह है कि इसके अंतर्गत वैज्ञानिकों से कृषक जो हैं वो डायरेक्ट सवाल जवाब कर सकते हैं। ऐसा बहुत बार होता है ना कि एग्रीकल्चर के मामले में आपके दिमाग में सवाल बनता है कि यार मेरे खेत में अगर मतलब सैलिनिटी ज़्यादा है या एसिडिटी ज़्यादा है तो उसे कैसे दूर किया जाए। अब आपको कृषि वैज्ञानिक से संवाद करना है तो सरकार इस कार्य को आपके लिए उपलब्ध कराती है, है ना। हाँ, साक्षी सक्सेना कह रही हैं मैगजीन जल्दी से पब्लिश कर दीजिए, फिर हमें नोट्स बनाने से छुट्टी मिल जाएगी। हाँ, इसकी आप बेफिक्र होकर के टेंशन छोड़ दें। मुझे ये डर लग रहा है कि फिर उसके बाद ऐसा ना हो कि आप क्लासेस भी छोड़ दें। छोड़िए, अब तो सारी चीज़ें बन के ही आ गई हैं, है ना, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। पवन तिवारी बिल्कुल मिल सकते हैं आप मुझसे आकर के, ठीक है। हाँ जी, तो ये डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने इस प्रकार का कार्यक्रम किया है, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों को सारी बातें यहां पर बताने का प्रयास कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। तो बायोटेक एंड किसान नाम से इस परियोजना को आप याद रख सकते हैं, बायोटेक किसान, ठीक है। तो बायोटेक किसान का फुल फॉर्म क्या हो गया, बायोटेक कृषि इनोवेशन साइंस एप्लीकेशन नेटवर्क, है ना। तो बायोटेक किसान, इसको आप याद कर सकते हैं। और ये किस क्षेत्र के लिए लॉन्च की गई है, अभी नॉर्थ ईस्ट के लिए इसे लॉन्च किया गया है। हालांकि ये ऑलरेडी कब लॉन्च हो चुकी है, पहले से ही ये 2017 में लॉन्च हो रखी है, लेकिन अब ये किसके लिए लॉन्च कर दी गई है, एक प्रकार से अपना जो नॉर्थ ईस्ट पूर्वोत्तर भारत है उसके लिए लॉन्च कर दी गई है, ठीक है। हाँ जी, ऐसे ही साथियों एक प्रमुख योजना केंद्र सरकार की है, उसका नाम है स्वामित्व योजना। स्वामित्व योजना मैंने बहुत बार बताई है आप लोगों को। इस योजना के तहत गांव में जिसके पास जितनी भी जमीन है, खेत है, कोई चाहे झोपड़ी है, उसके लिए भी सरकार उनके पास एक ऐसा कार्ड उपलब्ध करवाने जा रही है जो कि उस जमीन के साथ उनकी जुड़ाव को प्रदर्शित करता रहेगा। यूं समझिए जमीन का आईडी कार्ड देने जा रही है, ठीक है ना। That is known as Swamitva Yojana. इसके लिए असम राज्य सरकार ने क्या किया है, हाल ही में भारतीय सर्वेक्षण विभाग के साथ समझौता किया है। किसके साथ? इंडियन सर्वे ऑफ इंडिया के साथ। क्यों? क्योंकि सर्वे ऑफ इंडिया के साथ मिलकर के ये लोग क्या काम करेंगे, उस क्षेत्र की टैगिंग कर लेंगे, एक प्रकार से ये चीज पहचान लेंगे कि कौन सा क्षेत्र किसके लिए उपलब्ध होगा। यहां पर मतलब एक प्रकार से योजना के अंदर सर्वे ऑफ इंडिया के साथ मिलकर के ये टेक्नोलॉजी के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से उसका कंफर्मेशन करेंगे। यहां पर ड्रोन के माध्यम से, कैमरे के माध्यम से जो ग्रामीण भूमि है उसका सर्वे किया जाएगा।
और सर्वे करने के बाद में उस जमीन को उन तक पहुंचा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये कार्यक्रम कर रहा है कौन वर्तमान में? ये कार्यक्रम कर रहा है आसाम। किसके लिए? अपने राज्य के अंदर ग्रामीण कृषकों के लिए कर रहा है। तो स्वामित्व योजना के अंतर्गत ये कार्यक्रम किया गया है। आपको मालूम होना चाहिए कि स्वामित्व योजना जो है वो पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल 2020 को लॉन्च की गई थी। पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल 2020 को संपूर्ण भारत में लॉन्च की गई थी। असम सरकार जो है वो सर्वे ऑफ इंडिया के साथ मिलकर के अब इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहा है। बात की जाए असम की तो साथियों असम के अंदर वर्तमान में अगर आप नोटिस करें तो नेशनल पार्क नोटिस करने की चीज है, क्योंकि हाल ही में नेशनल पार्क ही चर्चा में रहे हैं। आप जरा देखें यहां पर तीन और तीन छह और सात, कुल सात नेशनल पार्क हो गए हैं। और इनमें से ये जो रेमोना और देहिंग पटकाई ये जो नेशनल पार्क हैं ये रिसेंट डेज में बने हुए नेशनल पार्क हैं, आप इन्हें याद कर सकते हैं। मतलब ये जून ही जून के अंदर बने हुए दो नेशनल पार्क रेमोना और देहिंग पटकाई, इसे आप याद कर सकते हैं। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट तथ्य है, इसे आप ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा इनके द्वारा गार्जियन मिनिस्टर की कल्पना की गई है। किसके द्वारा? हेमंत विश्व शर्मा। ये इनके द्वारा क्या किया गया है? आसाम के अंदर इन्होंने गार्जियन मिनिस्टर का कंसेप्ट दिया है। गार्जियन मिनिस्टर का कंसेप्ट का मतलब यह हुआ कि वहां पर उस राज्य के जिले जितने भी हैं उन जिलों के लिए हर एक मंत्री अलग से नियुक्त कर दिया गया है कि आप इस मंत्री के गार्जियन कहलाएंगे, वहां पर चलने वाली सभी योजनाओं का यहां पर निर्णय लिया जाएगा। बिल्कुल ऋतुपदास बेटा वो ऑनलाइन आने वाली है, तुम असम क्या तुम हम विदेश में रह करके भी ले सकते हो, है ना। <laughs> ऋतुपन दास चिंता मत करिए, ठीक है। हाँ बिल्कुल एडिक्टेड बिट्टू लेके आएंगे भैया, बता देना क्या नुकसान हुआ है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है? मगरमच्छों की तीनों प्रजातियों वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा बन गया है जहां पर मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां पाई जा रही हैं? तो वो देखिए मेरे प्यारे साथियों, तीनों प्रजातियां मगरमच्छ की उड़ीसा राज्य में पाई जा रही हैं। अब वो तीन प्रजातियां कौन-कौन सी हैं, आइए मैं आपको बताता हूं। तो ये केवल इकलौता राज्य बन गया है भारत का जिसके पास मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां पाई जाती हों, इसलिए आप इसे याद रख लीजिएगा। अब वो तीन प्रजातियां कौन-कौन सी हैं एक बार के लिए देख लीजिएगा। एक का नाम है साथियों फ्रेश वाटर घड़ियाल, नंबर एक घड़ियाल मगरमच्छ की ही एक प्रजाति है जिसका नाम है शुद्ध जल में पाया जाने वाला घड़ियाल। नंबर दूसरे पर है साथियों जो भीतरकनिका नेशनल पार्क में पाया गया है, उसका नाम है मुगर्स। मुगर्स जो है ये भीतरकनिका नेशनल पार्क में पाया गया है, मुगर्स के नाम से जाना जाता है। तीसरा है सलाइन वाटर यानी सॉल्ट वाटर में, एक तो है साफ पानी यानी नदी के पानी में और एक है समुद्र के पानी में पाया जाने वाला। तो देखिए नदी के पानी में पाया जा रहा है घड़ियाल और समुद्र के पानी में पाया जा रहा है जो मगरमच्छ जिसे आप कहते हैं वो। तो ये तीनों प्रजातियां उड़ीसा के अंदर पाई जा रही हैं, इसलिए उड़ीसा अपने आप में फिर से एक चर्चा का कारण बच गया, बन गया है। आपको याद होगा हाल ही में मैंने आपको बताया था उड़ीसा में महानदी के तट पर एक घड़ियाल मिला था, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी न्यूज बन गई थी। उम्मीद है आप लोगों को ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। आसाम की अगर हम बात करें, अभी एक प्रश्न में और आगे चल के फिर से आसाम आएगा तो फिर से उसके बारे में थोड़ा और पढ़ लेंगे। नवीन पटनायक यहां पर मुख्यमंत्री हैं और गणेशी लाल यहां के राज्यपाल हैं। भीतरकनिका और सीमलीपाल यहां के नेशनल पार्क हैं और गहिर माथा यहां पर अभ्यारण्य है, इसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना। नरेश विश्नोई, राजस्थान वालों के लिए क्या खास होने जा रहा है, आप बताइए क्या आपको खास करवाना है, वही वही प्लान करते हैं कुछ। मोहम्मद नाजिर भैया, आप ईपीएफओ के लिए मॉर्निंग वाली एक तो क्लास देख सकते हैं, आरएनए वाली, और एक 10 बजे स्पेशल क्लास होती है फ्री ऑफ कॉस्ट, आप वो देख सकते हैं। बेटा भावना, वो ऑलिव रिडल टर्टल है, है ना? हाँ क्लियर। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और वो क्या है जानते हैं। किसने अपने 4 सदस्यीय अधिग्रहण पैनल का पुनर्गठन किया है? अब ये मतलब क्या होता है, 4 member take over panel. Take over panel का मतलब हुआ ये किसने किया है, सेबी ने किया है। ये क्या काम करेंगे, ये इनका मुख्य काम ये है कि अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी का अधिग्रहण कर रही है तो उसका अध्ययन करना है ना। तो ये 4 मेंबर कौन-कौन से हैं, बस ये याद रख लीजिएगा। तो टेक ओवर पैनल में 4 मेंबर बनाए गए हैं। पहली बार ये जो बनाया गया था 2007 में बनाया गया था, उस समय बैंक ऑफ बड़ौदा के के कन्नन हुआ करते थे उनके नेतृत्व में। तो पहली बार टेक ओवर के लिए सेबी के द्वारा जो सदस्य मतलब वो बनाया गया था पैनल, वो 2007 में बनाया गया था। उसके अलावा अब देखिए ये 4 लोग लिए गए हैं, कौन-कौन हैं? जस्टिस एन के सोढ़ी मेंबर हैं इसके, दूसरे हैं डेरियस खम्बता, नेक्स्ट है थॉमस मैथ्यू और एक है एन वेंकटरमन। ये जो है इनको मतलब वो बनाया गया है। तो अब इनको आप एक बार ध्यान से देखें तो आप अंदाजा लगा लेंगे। देखिए यहां पर एन वेंकटरमन जो है ये एक प्राइवेट कंपनी के व्यक्ति हैं, डेलॉइट इंडिया है ना, ये एक प्राइवेट कंपनी है, है ना। इसके साथ साथ साथियों थॉमस मैथ्यू जो है ये फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं एलआईसी के, ठीक है। ऐसे ही जो डेक्रिस कंबाता है ये फॉर्मर एडवोकेट जनरल है महाराष्ट्र के। ऐसे ही जस्टिस एन के सोढ़ी जो है वो former chief justice of high court of Karnataka, Kerala और former presiding officer of security appellate tribunal. ये लोग असल में क्या काम करने वाले हैं सेबी के नेतृत्व में। सेबी बोले तो ये अब याद रखिएगा एन के सोढ़ी है ना, ये तथ्य इंपॉर्टेंट हो गया। सेबी जो कि security exchange board of India है उसके नेतृत्व में ये लोग कोई भी टेक ओवर अगर होगा तो उसका पूरी तरह से ध्यान रखेंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है। टेक ओवर से मतलब क्या है, जैसे आपको मालूम है कि फ्लिपकार्ट जो है वो सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने कभी बनाई थी, लेकिन आज वो सचिन बंसल और बिन्नी बंसल के पास है नहीं, उसके मालिक वर्तमान में वालमार्ट वाले हैं, है ना, तो वालमार्ट के पास चला गया है ये। तो ये जो प्रक्रिया है जिसमें कि फ्लिपकार्ट बिक करके वालमार्ट के पास चला गया और वालमार्ट एक ब्रिटिश कंपनी है, तो एक प्रकार से ये जो काम हुआ इसमें टेक ओवर हुआ, यानी उन्होंने इसे खरीद के अपने पास रख लिया, that is take over. तो इस प्रकार की जो चीजें हों इसमें कहीं ऐसा तो नहीं है कि पैसा मैनिपुलेट हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में ये सारे काम किए जा रहे हैं। सरफराज आलम सर, रामसर साइट्स क्या होती हैं? बेटा रामसर साइट्स वो क्षेत्र हैं जिनका संरक्षण दलदली भूमि या मार्शी लैंड होने के कारण जरूरी है। यदि मार्शी लैंड नहीं है तो वेटलैंड होने पर उनका संरक्षण जरूरी है। भावना पांडे, उत्तराखंड के सीएम बोलिए ना कि फ्री कोचिंग स्टार्ट करें, अदर स्टेट में है। हाँ बिल्कुल भावना, मैं फोन करके उनको बोलता हूँ कि वो फ्री कोचिंग स्टार्ट करें, ठीक है। राधिका बेटा मुझे नहीं पता है कि कौन सी चीज की जा सकती है। नरेश, हाँ बिल्कुल कोशिश करेंगे, बिल्कुल परेशान परेशान होने की जरूरत नहीं है, कोशिश करेंगे, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ, और वो क्या है आइए जानते हैं। तो ये काम हो गया सेबी के द्वारा, और सेबी के बारे में बात करें तो सेबी जो है वो सेबी एक्ट 1992 के तहत बनाया हुआ कार्यक्रम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। जान है तो जहान है, यानी कि आप में अगर जान है तो जहान है, यानी आप जिंदा हो तो भैया पूरी दुनिया आपकी है। इस कार्यक्रम को हाल ही में जो अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं, कौन? मुख्तार अब्बास नकवी, उनके द्वारा जारी किया गया। अब आप पूछेंगे ये है क्या कार्यक्रम? तो असल में इस कार्यक्रम को लॉन्च करने के पीछे का जो मुख्य कारण है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी के द्वारा लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए अवेयर करना है ना। तो वैक्सीन लगाने के लिए अवेयर करने के लिए ये कैंपेन चलाया गया, ये कोई स्कीम नहीं है। आप में से कईयों के दिमाग में ये सवाल जरूर बन सकता है कि सर स्कीम में और कैंपेन में क्या अंतर होता है? तो कैंपेन का मतलब होता है कि आप प्रचार कर रहे हैं, जैसे हम अनअकैडमी वाले करते हैं ना कि भाई आप लोग जो है इस तारीख से पहले पहले कोर्स परचेज कर लें। अब इसमें तो ये कुछ बेच तो रहे नहीं है, ये आपको प्रचार करके बता रहे हैं कि वैक्सीन लगवा लो सही रहोगे, है ना। तो सरकार भी कैंपेन करती है, तो उसमें है ये। तो जान है तो जहान है, टीका लगवाएं कोरोना भगाएं, इस प्रकार से अल्पसंख्यक मामलात के मंत्रियों के द्वारा ये कार्यक्रम किया गया है, ठीक है। तो इस कार्यक्रम के माध्यम से आप इधर देख सकते हैं कि भारत ने कोरोना के केस में काफी अच्छा सुधार किया है और जो वैक्सीन अब तक लगाई जा चुकी हैं, 28 करोड़ के आसपास वैक्सीन अभी तक लगाई जा चुकी हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है आइए जानते हैं। प्रश्न है, प्रतिष्ठित Central European University Open Society पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। के के शैलजा, जो कि केरल की इस समय स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्हें चुना गया है, ठीक है ना। हाँ जी, किनको चुना गया है? तो साथियों ये के के शैलजा को चुना गया है, ठीक है। हाँ जी, तो यहां पर ध्यान रखने की आवश्यकता यह है कि इनको मतलब ओपन सोसाइटी प्राइज के लिए चुना गया है। के के शैलजा जो हैं वो केरल की स्वास्थ्य मंत्री हैं और इन्हें मतलब इससे पहले भी कोरोना के क्षेत्र में कार्य करने के लिए जो न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं उनके साथ सम्मानित किया जा चुका है। तो ये ब्रांड केरला को प्रमोट कर रही हैं। याद रखिएगा, फाइनेंशियल टाइम्स ने शैलजा को one of the world most influential woman में वर्ष 2020 में शामिल किया था, ठीक है ना। ई इस मतलब सीईयू ओपन यूनिवर्सिटी के अंदर जो के के शैलजा जो हैं इन्हें सम्मानित किया गया है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा केरला लेजिस्लेटिव असेंबली में कौन-कौन क्या है तो यहाँ पर आपके सामने ये सारे के सारे पद हैं जिन पर कि इनके द्वारा कार्यक्रम किया गया है, अब तक ये पद संभाले गए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप जान लीजिएगा केरला लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर अब तक सबसे बड़े मार्जिन के साथ ये जीत करके आई हैं, ठीक है ना। तो ये मतलब लोगों के बीच भी बहुत लोकप्रिय हैं और इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है, ठीक है। अच्छा, <clears throat> डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के राजदूत के रूप में, ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ फाइटिंग वाला नहीं है, वर्ल्ड वाइल्ड फंड है, ये जानवरों की सुरक्षा सुनिश्चित करता है। उसने फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के राजपूत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो साथियों उसमें नियुक्त किया गया है उपासना कामीनेनी को। अब ये कौन है उपासना कामीनेनी? ये उपासना कामीनेनी है, इन्हें नियुक्त किया है अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। ये है कौन? आपको अपोलो हॉस्पिटल्स के बारे में पता होगा, इंडिया में इन हॉस्पिटल्स की बहुत बड़ी चेन है, महंगे हॉस्पिटल्स हैं ये, उनकी डायरेक्टर हैं ये। तो भैया मतलब उनकी डायरेक्टर हैं, इनको मतलब क्या रखा गया है, ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये तथ्य आप लोग जान सकते हैं, ठीक है ना। Apollo hospitals world wide fund के द्वारा इनको उसके अंदर चुना गया है, ठीक है। चलिए इसके अलावा और क्या हो सकता है, एक मिनट, हाँ जी, इसके, अरे यार ये स्विचर बहुत जल्दी। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रतिमा मूर्ति जो है इनको केंद्रीय राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान के डायरेक्टर के रूप में डॉक्टर प्रतिमा मूर्ति को चुना गया है। आप ये तथ्य जानकारी रख सकते हैं। इसके साथ साथ प्रतिमा मूर्ति जो है वो डायरेक्टर रह चुकी हैं, प्रोफेसर रह चुकी हैं, असल में यहां पर प्रोफेसर एंड हेड रह चुकी हैं, अब इन्हें यहां पर डायरेक्टर बना दिया गया है। इसके अलावा इन्हें हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक स्पेशल रिकॉग्निशन अवार्ड दिया गया था, वर्ल्ड नो टोबैको डे के अवसर पर इन्हें अवार्ड दिया गया था 31 मई 2021 को, ठीक है ना। National Institute of Mental Health and Neuroscience की अगर हम बात करते हैं तो प्रतिमा मूर्ति इसकी डायरेक्टर बन गई है। इसकी स्थापना जो है वो दिसंबर 1974 में N I M H A N S के माध्यम से हुई थी। ये बेंगलुरु में है और ये 2026 में मैडम जो है अपने पद से पद से रिटायर्ड होंगी। Regional director special recognition award इन्हें नो टोबैको दिवस के ऊपर दिया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किस राज्य ने कोविड से हुए अनाथ बच्चों को शिक्षा, स्वास्थ्य और रखरखाव के लिए एक नई योजना आशीर्वाद की घोषणा की है? तो इसका आंसर है उड़ीसा। आपको मालूम होगा आजकल हर राज्य सरकार इसी कार्यक्रम में लगी हुई है जिसमें जो बच्चे पेरेंट्स अपना लूज कर दिए अप्रैल 2020 से लेकर के, उनके लिए मतलब कोरोना के कारण जिनके पेरेंट्स नहीं रहे वो अनाथ हो गए, या तो सिंगल चाइल्ड पेरेंट मतलब सिंगल पेरेंटिंग वाले बच्चे बचे हैं, या फिर उनके दोनों पेरेंट मतलब नहीं बचे इस कोरोना के कारण, उनके लिए उड़ीसा सरकार के अंदर भी एक कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। और इस कार्यक्रम के जो मुख्य तत्व हैं उसके अंदर क्या-क्या है, एक चीज यहां पर आप देख सकते हैं। ऐसे बच्चे जिनके माँ-बाप अप्रैल 2020 के बाद मतलब सर्वाइव नहीं कर पाए कोरोना के कारण, उन्हें पच्चीस सौ रुपए प्रति मंथ देने का निर्णय लिया है सरकार ने। अगर उनमें से कोई एक बच, मतलब पेरेंट्स में कोई एक खत्म हुआ है, चाहे मदर खत्म हुई हो या फादर, तो ऐसे बच्चे को पंद्रह सौ रुपये पर मंथ देने का निर्णय किया गया है। और ऐसे बच्चे जो ऑलरेडी किसी इंस्टीट्यूशन में सर्विसेज ले रहे हैं उन्हें एक हजार रुपये पर मंथ देने का निर्णय किया गया है। और बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना, बीजू पटनायक नवीन पटनायक के फादर हुआ करते थे, उनके नाम पर बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत उन्हें फ्री ट्रीटमेंट हॉस्पिटलाइजेशन होने पर दिया जाएगा। इसके अलावा ग्रीन पासेज स्कीम के तहत उनकी एजुकेशन फ्री की जाएगी। इसके साथ साथ अंडर फूड सिक्योरिटी स्कीम उनको मुफ्त में खाना उपलब्ध करवाया जाएगा। साथ में जब भी कोई प्रायोरिटी, मतलब ऐसा काम हो जहां पर सरकारी काम हो, तो उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। तो ये तो सब राज्यों के पास कॉमन चीजें होती हैं, नीचे की तीन वाली। हर राज्य ने फ्री एजुकेशन, फ्री स्वास्थ्य, ये सब पर योजनाएं लागू कर रखी हैं। ये लगभग हर राज्य इतनी ही योजना लेकर के आ गया है। कुछ राज्य इसमें अच्छी, ऐसी एमपी में भी योजना आ चुकी है, राजस्थान में भी, हरियाणा में भी, हर राज्य जो है वो ऐसे बच्चों के लिए योजनाएं ला चुके हैं। ठीक है, तो ये चीज आप लोग याद रख सकते हैं। यहां पर सेंटर ने भी ऐसा ही एक कार्यक्रम किया है। सेंटर ने भी बच्चों के लिए दस लाख रुपए की एक एफडी करने का निर्णय किया था। अगर आपको मालूम हो तो केंद्र सरकार के द्वारा भी बच्चों के लिए एक योजना हाल ही में लॉन्च की गई थी। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किसने एक नई पुस्तक the seven sins of being a mother, यानी मदर होने के सात प्रमुख जो दोष हैं या जो कमियां हैं, वो किसने लिखी हैं? तो ताहिरा कश्यप खुराना करके एक मतलब डायरेक्टर हैं, इनकी एक नई किताब किताब आ रही है, seven sins of being a mother, मां बनने के सात बड़े बड़े चैलेंजेस क्या हैं या परेशानियां क्या हैं उनके ऊपर। ठीक है ना, अभिषेक बिल्कुल ले आएंगे अगर कुछ उसमें कंक्रीट मिला तो। ठीक है, हाँ जी, तो यहां पर seven sins of being mother, ये ताहिरा कश्यप खुराना है, इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी जा रही है। ये एक डायरेक्टर है, ये मतलब द सेवन सिंस मतलब अनाउंस, इन्होंने ये नई बुक अनाउंस की है। इससे पहले ये तीन चार किताबें और लिख चुकी हैं, है ना। इनकी और किताबों के अंदर अगर हम बात करें तो बीइंग ए वीमन, मतलब इनकी कुछ किताबें हैं जैसे कि my journey in Bollywood and sold out, तो ये सारी की सारी इनकी किताबें हैं ऑलरेडी मार्केट में। अब ये पांचवी किताब अपनी लिखने जा रही हैं। ठीक है, विश्व मानवतावादी दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? जिस दिन योगा दिवस मनाया जाता है, दैट इज 21 जून के दिन विश्व ह्यूमैनिटेरियन जो दिवस है, वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन दिवस मनाया जाता है। Humanitarian teaches to free from the dogma and religious culture, मानवतावाद यानी लोगों के अंदर मानवतावाद कैसे फैलाया जाए उसके बारे में 1980 से यह मनाया जा रहा है। 2014 में योगा डे को अडॉप्ट किया गया था। तो ऐसा नहीं है कि किसी एक दिन दो दिवस नहीं मनाए जा सकते, दो दिवस यहां पर मनाए जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विश्व सिकल सेल एनीमिया दिवस, सिकल सोल सेल जो रोग है उससे निपटने के लिए दिन किस दिन मनाया जाता है? तो साथियों हर हर साल 19 तारीख को है ना ये दिन मनाया जाता है, 19 जून के दिन। इसे पहली बार दिसंबर 2008 में रिकॉग्नाइज किया गया था। सिकल सेल एनीमिया में होता क्या है कि व्यक्ति का जो रक्त है उसके अंदर आरबीसी जो है वो हंसियाकार हो जाती हैं, यानी कि जो है वो एक प्रकार से गंडासे जैसी हो जाती है। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने भी इस सेल इसके केस में मतलब आ, कुछ वर्ल्ड सिकल सेल एनीमिया के केस में, सिकल सेल के केस में अपने द्वारा कुछ कॉन्फ्रेंस लगाई है, उन्मुक्त प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और ये सारी चीजें जो हैं आपके सामने हैं। ठीक है, चलिए, और इसकी जो थीम रखी गई है वो साथियों रखी गई है shine light on sickle cell. ठीक है, इसमें होता क्या है कि जो रक्त में पाई जाने वाली जो लाल रक्त कणिकाएं हैं वो इस प्रकार की यानी हंसियाकार आकृति की हो जाती हैं। इसके अंतर्गत व्यक्ति के साथ पेनफुल सिचुएशंस और ब्लड में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, क्योंकि आरबीसी ही है जो ऑक्सीजन को कैरी करने का कार्य करती है। जब आरबीसी ही नहीं बचेगी तो आरबीसी के अभाव में यहां पर किस प्रकार से ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होगी, और जब ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकती तो व्यक्ति के अंदर रक्त अल्पता हो जाएगी और रक्त अल्पता का होना ही एनीमिया सिचुएशन कहलाती है। ठीक है, तो 19 जून 2021 को इसे मनाया जाता है सिकल सेल एनीमिया दिवस को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में उद्योग और आंतरिक व्यापार के सचिव का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो गुरु प्रसाद मोहपात्रा जो है हाल ही के अंदर इनका निधन हो गया। DIIT है ना, DPIIT के ये मतलब वो थे सेक्रेटरी थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, इन सब ने इनके लिए संवेदना व्यक्त करी, इसलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, याद कर लीजिएगा, है ना। ये अब तक चेयरमैन रह चुके हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के, है ना, तो ये मतलब बहुत सारे महत्वपूर्ण पदों के ऊपर रह चुके हैं। वर्तमान में ये सचिव थे। ये 1986 बैच के आईएएस ऑफिसर थे और इन्हें DPIIT के अंदर 2019 में नियुक्त किया गया था। ठीक है, स्पोर्ट्स की न्यूज में अगर हम बात करें तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल बन जाता है। ओलंपिक खेलों के अंदर पहले ट्रांसजेंडर एथलीट के रूप में किसकी पुष्टि की गई है? तो ये बहुत ही बड़ा सवाल बन जाता है और इनका नाम है Laurel Hubbard, first transgender compete at Olympics. तो ये याद कर लीजिएगा, इनका नाम लॉरेल हबर्ट, ठीक है ना। तो ये न्यूजीलैंड के द्वारा इन्हें फर्स्ट ट्रांसजेंडर ओलंपियन के रूप में सेलेक्ट किया गया है। ये वेट लिफ्टर हैं और लॉरेल हबोर्ड मतलब ये मान के चलिएगा कि अपने आप में आने वाले जमाने में ये महत्वपूर्ण सवालों के अंदर पूछा जाएगा। ट्रांसजेंडर जो है first openly transgender athlete to compete at Olympic game when Kiwi official named her in the squad of Tokyo next month. यानी कि ये जो है ये टोक्यो ओलंपिक्स में न्यूजीलैंड की तरफ से पार्टिसिपेट करने वाले हैं और वेट लिफ्टिंग के अंदर ये पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो ट्रांसजेंडर एथलीट जो टोक्यो 2020 जो 2021 में होने वाले ओलंपिक्स हैं, इन्हें टोक्यो 2020 के नाम से जाना जाएगा, है ना, होंगे 2021 में। और इनका नाम क्या है? लॉरेल हबोर्ड। मतलब ये ऐसा मान लीजिए कि ये आ, मतलब हर परीक्षा में पूछा जाने वाला प्रश्न है और मतलब अगर ये जीत गए तब तो फिर अंदाजा ही मतलब बहुत बड़ी चीज का हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ बातें आप इस प्रकार से इसमें याद रख सकते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति के सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाले देश की पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो साथियों पहली डॉक्टर बनी है डॉक्टर तड़ांग मीनू। ये कौन बनी है? First Indian woman to appointed as a AIBA coaches committee member. तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। अगेन ये सवाल पूछा जा सकता है, आप इसे याद रख सकते हैं। तड़ांग मीनू जो है ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, कहां पर है? राजीव गांधी यूनिवर्सिटी के अंदर है और इन्हें इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के अंदर एज ए मेंबर चुना गया है। कहां की रहने वाली है? अरुणाचल प्रदेश की रहने वाली हैं और ये इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन के अंदर काम करेंगी। इंटरनेशनल जो एसोसिएशन है इसका मुख्यालय कहां पर है? तो लुसाने के अंदर है। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन लुसाने कहां पर है? स्विट्जरलैंड के अंदर है, ठीक है ना। ये स्पोर्ट्स फेडरेशन के अंदर बनने वाली है। क्लियर? तो बहुत सारी बातें आपने सीखी, बहुत सारी तथ्यात्मक जानकारियां आपको मिल गई। सारा कंटेंट आपको एज इट इज कहां मिल जाएगा? मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा। <clears throat> मेरा नया बैच अनअकैडमी पर आ रहा है, उसके लिए आपको एक इंफॉर्मेशन शेयर करनी है और वो ये है कि अनअकैडमी पर मेरे आने वाले बैच के लिए आपको 12 महीने का कोर्स पैंसठ सौ रुपये में मिल जाएगा। इसमें आप सारी क्लासेस पुरानी भी देख पाएंगे, आने वाली क्लासेस भी देख पाएंगे, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, और प्राइस बढ़ने से पहले पहले आप इसे ग्रैब कर लीजिए। मेरा नया बैच आ रहा है, उसके लिए आप अभी से रजिस्टर हो जाएं और उस नए बैच में हम बेसिक से इकोनॉमिक्स पढ़ने वाले हैं। गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करें और इंस्टॉल करने के बाद में वहां पर है ना अपना फोन नंबर से अपने आप को रजिस्टर करें, गोल में ssc सेलेक्ट करें, अंकित टेन रेफरल कोड लगा के फीस में टेन परसेंट का डिस्काउंट इमीडिएट पाएं, ठीक है। इसका ऐसा करने पर आपको मेरी क्लासेस मिल जाएंगी। फ्री क्लासेस की अगर मैं बात करूं तो रोजाना सुबह दस बजे मेरी फ्री क्लासेस हो रही हैं अनअकैडमी पर। उसमें इंपॉर्टेंट सिटीज ऑफ वर्ल्ड चल रहा है, कल उसका आखिरी लेक्चर है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मॉर्निंग वाले RNA के अंदर कमेंट बॉक्स में मिल जाता है। Telegram channel Ankit Awasthi sir है, जिसे आप ज्वाइन करके मेरी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। वीडियो को शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आपका समय शुभ हो, फिर मुलाकात करते हैं सुबह। धन्यवाद।